नमस्कार, स्वागत है आपका। आप सुन रहे हैं Jansatta पॉडकास्ट। मनोरंजन की दुनिया में क्या चल रहा है, जानते हैं इस बुलेटिन में। बॉलीवुड एक्ट्रेस अमीषा पटेल गदर 2 के साथ बड़े पर्दे पर सकीना के रोल में वापसी कर रही हैं। बुधवार को gadar 2 के ट्रेलर लॉन्च पर एक्ट्रेस ने खुलासा किया कि कैसे इंडस्ट्री का एक वर्ग इस बात के लिए उन्हें बोलने लगा था कि वो गदर में मां का रोल क्यों कर रही हैं। अनिल शर्मा द्वारा निर्देशित गदर एक प्रेम कथा तारा सिंह की कहानी है, जिसका रोल sunny deol ने किया, जिसे एक पाकिस्तानी मुस्लिम लड़की सकीना से प्यार हो जाता है। फिल्म के सीक्वल में एक बार फिर sunny deol और अमीषा पटेल तारा सिंह और सकीना के रोल में वापसी कर रहे हैं। ट्रेलर लॉन्च पर अमीषा ने याद किया कि कैसे इंडस्ट्री में हर कोई गदर में मां की भूमिका निभाने के उनके फैसले पर आश्चर्यचकित था, क्योंकि उस वक्त वह अपनी सभी फिल्मों में केवल कॉलेज गर्ल की भूमिका निभा रही थी। अमीषा ने कहा, जब अनिल जी ने मुझे पहली गदर की कहानी सुनाई थी तो कई लोग थे, मैं नाम नहीं लेना चाहती, मगर वे फिल्म इंडस्ट्री के लोकप्रिय नाम और इंडस्ट्री के बड़े चेहरे थे। उन्होंने मुझसे कहा कि तुम ये किरदार क्यों कर रही हो। अमीषा पटेल ने साथ ही बताया कि गदर के रिलीज होने से पहले लोग इसे गटर कहते थे। बॉलीवुड एक्ट्रेस कंगना रनौत अपने बेबाक अंदाज के लिए जानी जाती हैं। वह लगभग हर मुद्दे पर अपनी राय रखती नजर आती हैं। अपनी प्रोफेशनल लाइफ से ज्यादा वह अपनी पर्सनल लाइफ को लेकर सुर्खियों में रहती हैं। कंगना रनौत काफी लंबे समय से गीतकार जावेद अख्तर के खिलाफ जारी केस को लेकर खबरों में हैं। एक्ट्रेस ने जावेद अख्तर पर धमकी देने का आरोप लगाया था। ऐसे में अब कंगना रनौत द्वारा दायर याचिका में कोर्ट ने जावेद अख्तर को समन जारी करते हुए 5 अगस्त को कोर्ट में पेश होने के निर्देश दिए और कहा कि आपराधिक धमकी के अपराध में उनके खिलाफ कार्रवाई आगे बढ़ाने के लिए पर्याप्त आधार है। अदालत ने कहा कि हालांकि उनके खिलाफ वसूली के आरोपों के तहत कोई मामला नहीं बनता। मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट अंधेरी अदालत आर एम शेख ने 24 जुलाई को जावेद अख्तर के खिलाफ समन जारी करते हुए उनसे 5 अगस्त को कोर्ट में पेश होने के लिए निर्देश दिए। बॉलीवुड एक्टर sunny deol के एक बार फिर से तारा सिंह के रोल में नजर आएंगे। कल 26 जुलाई गुरुवार को फिल्म gadar 2 का धमाकेदार ट्रेलर रिलीज हुआ। इस बीच फिल्म के एक्टर sunny deol ने भारत और पाकिस्तान को लेकर बयान दिया। सनी का कहना है कि भारत और पाकिस्तान के नागरिक एक दूसरे के लिए केवल प्यार और शांति चाहते हैं, लेकिन ये बीच का राजनीतिक खेल है जो नफरत को जन्म देता है। अभिनेता ने ये बातें फिल्म gadar 2 के ट्रेलर लॉन्च पर कहीं। ट्रेलर में दिखाया गया कि तारा सिंह अपने बेटे को वापस लेने के लिए क्रश इंडिया मूवमेंट के बीच पाकिस्तान जाता है। gadar 2 के ट्रेलर में जरूर भारत और पाकिस्तान आमने सामने दिखते हैं, लेकिन ऑफ स्क्रीन देओल ने कहा कि दोनों देशों के नागरिक लड़ाई नहीं करना चाहते। सनी ने कहा, ये सब मानवता के बारे में है, कोई झगड़ा नहीं होना चाहिए, दोनों तरफ बराबर का प्यार है। ये राजनीतिक खेल है जो नफरत को जन्म देता है।
बॉलीवुड एक्ट्रेस परिणीति चोपड़ा ने तेरह मई को आम आदमी पार्टी के नेता राघव चड्ढा से सगाई की थी। राजनेता राघव चड्ढा को पहले मोस्ट एलिजिबल बैचलर कहा जाता था। हाल ही में जब उनसे पूछा गया कि परिणीति से सगाई के बाद उनकी ज़िंदगी कैसे बदल गई तो उन्होंने कहा कि अब उनकी पार्टी के लोग और सीनियर्स उन्हें इतना नहीं चिढ़ाते हैं। द क्विंट को दिए एक इंटरव्यू में राघव ने कहा, ठीक है, मुझे लगता था कि हमें इस बातचीत को राजनीतिक गठबंधनों तक ही सीमित रखना चाहिए, न कि व्यक्तिगत गठबंधनों तक। लेकिन हाँ, इतना कहूँगा कि मेरे सहकर्मी, पार्टी में सहकर्मी और मेरे वरिष्ठ अब मुझे थोड़ा कम चिढ़ाते हैं। पहले वे मुझसे शादी करने के लिए कहते थे, अब वे मुझे थोड़ा कम चिढ़ाते हैं, क्योंकि वे जानते हैं कि मैं जल्द ही शादी करने वाला हूँ। परिणीति और राघव ने एक अतरंग समारोह में एक दूसरे को अंगूठियाँ पहनाई, जिसमें करीबी दोस्त और परिवार के सदस्य शामिल हुए। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पोस्ट के माध्यम से इसे ऑफिशियल कर दिया। समारोह में प्रियंका चोपड़ा भी शामिल हुई, जो विशेष रूप से बड़े दिन के लिए पहुँची थीं। बॉलीवुड एक्ट्रेस अमीषा पटेल इन दिनों अपनी अपकमिंग फ़िल्म गदर 2 को लेकर सुर्खियों में है। बीते दिन फ़िल्म का ट्रेलर रिलीज़ किया गया, जिसे काफ़ी पसंद किया जा रहा है। फ़िल्म का लोग बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं। इस बीच खबर आई कि अमीषा पटेल पर रांची कोर्ट ने पाँच सौ रुपए का जुर्माना लगाया। अमीषा के खिलाफ चेक बाउंस और धोखाधड़ी के मामले में सुनवाई के दौरान जिरह के लिए बुधवार की तारीख तय की गई। केस दर्ज कराने वाले अजय सिंह की ओर से अदालत में एक गवाह पेश किया गया। अदालत ने अमीषा पटेल के वकील को गवाह का क्रॉस एग्जामिनेशन करने को कहा, लेकिन उनकी ओर से इसके लिए समय की मांग की गई। इसके बाद अदालत ने उन पर जुर्माना लगाते हुए मामले में अगली सुनवाई तारीख सात अगस्त को रखी है। दरअसल अमीषा पटेल के वकील ने अदालत से कहा कि अभी उन्होंने उतनी तैयारी नहीं की कि वह गवाह का क्रॉस एग्जामिनेशन और जिरह कर सके। वकील ने इसीलिए कोर्ट से कुछ समय दिए जाने की मांग की। इसी वजह से कोर्ट ने जुर्माना लगाया है। विस्तार से खबरें पढ़ने के लिए आइए Jansatta डॉट कॉम पर। यह पॉडकास्ट यहीं खत्म होता है। अगले बुलेटिन तक के लिए इजाज़त दीजिए। नमस्कार।